नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जितेश और स्वागत करता हूं आप सभी का आप लोगों के अपने चैनल uttar pathshala में। तो दोस्तों आज है 28 अगस्त और आज हम करने वाले हैं 28 अगस्त से रिलेटेड सभी current affairs का डीपली डिस्कशन, जो आपके exams पर्पस से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों आप ये वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा, लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको हमारे कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल uttar pathshala को सब्सक्राइब कीजिए। आप बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें दोस्तों, जिससे चैनल से रिलेटेड सभी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें। आप हमें ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारे सभी सोशल हैंडल्स के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। चैनल से रिलेटेड किसी भी जानकारी के लिए या हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ने के लिए आप हमें हमारे इस व्हाट्सएप नंबर पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं 28 अगस्त की current affairs. आज का पहला करंट अफेयर है, नीति आयोग ने एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स EPI 2020 पर रिपोर्ट जारी की है दोस्तों। तो नीति आयोग ने प्रतिस्पर्धात्मकता संस्थान की साझेदारी में निर्यात तैयारी सूचकांक 2020 पर रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट में भारतीय राज्यों की निर्यात तैयारी और प्रदर्शन का मूल्यांकन किया गया है। इसका उद्देश्य चुनौतियों और अवसरों की पहचान करना, सरकारी नीतियों की प्रभावोत्पादकता को बढ़ाना और एक सुविधाजनक नियामकीय संरचना को प्रोत्साहित करना है। गुजरात, महाराष्ट्र और तमिलनाडु निर्यात तैयारी सूचकांक EPI 2020 में शीर्ष 3 स्थान पर हैं। बात करें रिपोर्ट के कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में तो अधिकांश भारतीय राज्यों के निर्यात विविधीकरण, परिवहन संपर्क एवं अवसंरचना के उपस्तंभों में औसतन अच्छा प्रदर्शन किया है। गुजरात, महाराष्ट्र एवं तमिलनाडु क्रमशः शीर्ष 3 स्थानों पर काबिज हैं। केंद्र शासित प्रदेशों में दिल्ली ने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है, जिसके बाद गोवा और चंडीगढ़ हैं। रिपोर्ट के अनुसार भारत निर्यात संवर्धन में निम्नलिखित 3 बुनियादी चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। नंबर 1, निर्यात अवसंरचनाओं में क्षेत्रों के भीतर एवं अंतः क्षेत्र विषमताएं। नंबर 2, राज्यों के बीच निम्न व्यापार सहायता तथा विकास अनुकूलन। नंबर 3, जटिल एवं अनूठे निर्यात को बढ़ावा देने के लिए निम्न अनुसंधान एवं विकास अवसंरचना। अब ये रिपोर्ट जारी की है नीति आयोग ने। बात करें नीति आयोग की तो नीति आयोग राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान भारत सरकार द्वारा गठित एक नया संस्थान है जिसे योजना आयोग के स्थान पर बनाया गया है। 1 जनवरी 2015 को इस नए स्थान के संबंध में जानकारी देने वाला मंत्रिमंडल का प्रस्ताव जारी किया गया। यह संस्थान सरकार के थिंक टैंक के रूप में सेवाएं प्रदान करता है और उसे निर्देशात्मक और नीतिगत गतिशीलता प्रदान करता है।
नीति आयोग केंद्र और राज्य स्तरों पर सरकार को नीति की प्रमुख कारकों के संबंध में प्रासंगिक, महत्वपूर्ण एवं तकनीकी परामर्श उपलब्ध कराता है। इसमें आर्थिक मोर्चे पर राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय आयात, देश के भीतर साथ ही साथ अन्य देशों के बेहतरीन पद्धतियों का प्रसार, नए नीतिगत विचारों का समावेश और विशिष्ट विषयों पर आधारित समर्थन से संबंधित मामले शामिल होंगे। नीति आयोग के मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ हैं अमिताभ कांत और नीति आयोग के सदस्यों में विवेक देवरॉय, वी के सारस्वत, रमेश चंद्र और विनोद पॉल शामिल हैं। योजना आयोग और नीति आयोग में मूलभूत अंतर है कि इससे केंद्र से राज्यों की तरफ चलने वाले एक पक्षीय नीतिगत क्रम को एक महत्वपूर्ण विकासवादी परिवर्तन के रूप में राज्यों की वास्तविक और सतत भागीदारी से बदल दिया जाएगा। अगला करंट अफेयर है, कश्मीरी केसर के व्यापार का विस्तार करने के लिए शुरू किया गया है दोस्तों ई नीलामी पोर्टल। तो जी हां दोस्तों, जम्मू कश्मीर के कृषि विभाग ने जीआई टैग प्राप्त कश्मीरी केसर के व्यापार को बढ़ावा देने के लिए ई नीलामी पोर्टल का शुभारंभ किया है। इस पोर्टल को खरीदारों तक गुणवत्तापूर्ण कश्मीरी केसर पहुंचाने के प्राथमिक उद्देश्य के साथ शुरू किया गया है। India international Kashmir Kesar trading centre IIKSTC के तत्वाधान में डिपार्टमेंट ने एनएसईआईटी के साथ साझेदारी में पोर्टल की स्थापना की है। कश्मीर घाटी के केसर के उत्पादकों के साथ साथ भारत भर के खरीदारों से अपील की गई है कि वे पोर्टल पर ई ट्रेडिंग के लिए खुद को विक्रेताओं और खरीदारों के रूप में पंजीकृत करवाएं। पोर्टल पंजीकृत उत्पादकों और खरीदारों के बीच मुफ्त ई ट्रेडिंग सुनिश्चित करेगा। तो दोस्तों, कश्मीरी केसर के व्यापार का विस्तार करने के लिए जो ई नीलामी पोर्टल है वो शुरू किया है जम्मू कश्मीर के कृषि विभाग ने। तो ये है दोस्तों जम्मू और कश्मीर। बात करें जम्मू और कश्मीर की, तो जम्मू और कश्मीर 5 अगस्त 2019 तक भारत का एक राज्य था, जिसे अगस्त 2019 में द्विविभाजित कर जम्मू और कश्मीर एवं लद्दाख नामक दो केंद्र शासित प्रदेश के रूप में स्थापित कर दिया गया। यह राज्य पूर्वतः ब्रिटिश भारत में जम्मू और कश्मीर रियासत नामक शाही रियासत हुआ करता था। इस राज्य का क्षेत्र भारत के विभाजन के बाद से ही भारत, पाकिस्तान और चीन के बीच विवादित रहा है, जिनमें से तीनों ही पूर्व रियासत के विभिन्न हिस्सों पर आज भी नियंत्रण रखते हैं। जम्मू और कश्मीर हिमालय पर्वत श्रृंखला के सबसे ऊंचे हिस्सों में स्थित हैं और इसे अपनी प्राकृतिक सौंदर्य एवं संसाधनों के लिए जाना जाता है। साथ ही कश्मीर घाटी और लद्दाख का इलाका अपने विशिष्ट संस्कृति के लिए जाना जाता है। यहाँ स्थित वैष्णो देवी और अमरनाथ की गुफाएं हिंदुओं के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण तीर्थ का केंद्र रहा है। अगला करंट अफेयर है, तमिलनाडु मुद्रा योजना के तहत महिलाओं को ऋण देने में रहा सबसे ऊपर। तो जी हां दोस्तों, वित्त मंत्रालय द्वारा राज्यसभा में प्रस्तुत किए गए आंकड़ों के अनुसार तमिलनाडु प्रधानमंत्री मुद्रा योजना पीएमएमवाई के तहत महिलाओं को ऋण देने की सूची में सबसे ऊपर है। इसके बाद पश्चिम बंगाल और कर्नाटक का स्थान है। वित्त मंत्रालय द्वारा प्रस्तुत किए आंकड़ों के अनुसार प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की शुरुआत के बाद से महिला उधारकर्ताओं के लिए लगभग चार दशमलव सात आठ लाख करोड़ रुपए के लगभग पंद्रह करोड़ ऋण वितरित किए गए थे।
31 मार्च 2020 तक तमिलनाडु ने अट्ठावन करोड़ रुपए का लाभ उठाया था। अन्य राज्यों द्वारा प्रदान किए गए ऋण इस प्रकार हैं। मतलब सबसे पहले नंबर पे जो ऋण देने में है वो है तमिलनाडु, उसके बाद है पश्चिम बंगाल जिसने दिया है पचपन हजार दो सौ बत्तीस करोड़ रुपए का ऋण, उसके बाद है कर्नाटक जिसने दिया है सैंतालीस हजार सात सौ चौदह करोड़ रुपए, उसके बाद आता है बिहार जिसने दिया है चौवालीस हजार आठ सौ उन्यासी करोड़ रुपए, और उसके बाद आता है महाराष्ट्र जिसने दिया है बयालीस हजार करोड़ रुपए। उपरोक्त सभी राज्यों में महिलाओं के लिए बावन प्रतिशत मुद्रा ऋण प्राप्त हुए हैं। ऋणों का लाभ कृषि सेवाएं, व्यापार, प्रसंस्करण, विनिर्माण आदि से संबंधित गतिविधियों के लिए किया गया था। मुद्रा योजना के तहत प्रदान किए गए कुल ऋणों में से सत्तर प्रतिशत उधारकर्ता महिलाएं थीं। अब बात करें प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के बारे में, तो वर्ष 2015 में गैर कॉरपोरेट छोटे और सूक्ष्म उद्यमों को ऋण प्रदान करने के लिए प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की शुरुआत की गई थी। इस योजना के तहत 10 लाख रुपए तक के ऋण प्रदान किए जाते हैं। ऋण क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों, वाणिज्यिक बैंकों, लघु वित्त बैंकों, गैर बैंकिंग वित्तीय निगमों, सूक्ष्म वित्तीय संस्थानों द्वारा प्रदान किए जाते हैं। अब ये ऋण देने में सबसे शीर्ष पर रहा है तमिलनाडु। तो ये रहा दोस्तों मैप में तमिलनाडु। बात करें तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु भारत का एक दक्षिणी राज्य है। तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई है। तमिलनाडु के अन्य महत्वपूर्ण नगर मदुरै, त्रिची, कोयम्बटूर, सेलम, तिरुनेलवेली हैं। इसके पड़ोसी राज्य आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और केरल हैं। और तमिलनाडु में बोले जाने वाली प्रमुख भाषा है दोस्तों तमिल। तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई और चेन्नई वहां का सबसे बड़ा शहर है और वहां की जो राजभाषा है दोस्तों वो है तमिल। और तमिलनाडु की गठन हुआ था दोस्तों 26 जनवरी 1950 को। और तमिलनाडु के राज्यपाल हैं बनवारी लाल पुरोहित और मुख्यमंत्री हैं के पलानीस्वामी। और वहां का जो विधानमंडल है दोस्तों एक सदनीय विधानमंडल है जिसकी विधानसभा में 235 सीटें हैं। और तमिलनाडु से राज्यसभा के लिए 18 सीटें हैं और लोकसभा के लिए दोस्तों उनचालीस सीटें हैं। और जो तमिलनाडु का उच्च न्यायालय है दोस्तों वो है मद्रास उच्च न्यायालय। अगला करंट अफेयर है, एपीडा ने एएफसी इंडिया लिमिटेड और एनसीयूआई दिल्ली के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं दोस्तों। तो कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण एपीडा ने कृषि और संबद्ध क्षेत्रों के हित में गतिविधियों के तालमेल बनाने के लिए एएफसी इंडिया लिमिटेड और भारतीय राष्ट्रीय सहकारी संघ एनसीयूआई दिल्ली के साथ समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए हैं। इस समझौता ज्ञापन का उद्देश्य हितधारकों के लिए बेहतर मूल्य प्रदान करने, कृषि और संबद्ध क्षेत्रों के हित में गतिविधियों में समन्वय बनाने के लिए पारस्परिक रूप से काम करके उनकी विशेषज्ञता का उपयोग करना है।
बात करें सहयोग के कुछ महत्वपूर्ण क्षेत्रों के बारे में तो एएफसी इंडिया लिमिटेड जैविक उत्पादन प्रणाली के लिए महत्वपूर्ण प्रौद्योगिकी हस्तक्षेप की आवश्यकता की पहचान करेगा। एएफसी एपीडा के दिशा निर्देशों के अनुसार सामान्य प्रसंस्करण केंद्रों को विकसित करने के लिए प्रदान सुविधा और समर्थन करेगा। एएफसी संपूर्ण मूल्य श्रृंखला प्रणाली का प्रभावी ढंग से समर्थन करने का प्रयास भी करेगा। किसानों की आय दोगुनी करने के लक्ष्य को हासिल करने के लिए एपीडा और एनसीयूआई मिलकर काम करेंगे और एपीडा एनसीयूआई द्वारा पहचान और प्रशिक्षित सहकारी समितियों द्वारा निर्यात को सक्षम बनाया जाएगा। एपीडा एनसीयूआई द्वारा पहचानी गई सहकारी समितियों द्वारा कृषि उपज के साथ साथ जैविक उपज यानी कृषि भूमि के आवश्यक प्रमाण पत्रों को सक्षम बनाएगा। अगला करंट अफेयर है, एनईजीडी ने CSC e governance services India limited के साथ साझेदारी की है दोस्तों। तो जी हाँ दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालय के नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन ने CSC common service centre e governance services India limited के साथ साझेदारी की है। इस साझेदारी का उद्देश्य तीन दशमलव सात पांच लाख सीएससी के नेटवर्क के माध्यम से नागरिकों को उमंग सेवाओं के वितरण को सक्षम बनाना है। सीएससी संचालक ग्राम स्तरीय उद्यमी नागरिकों को उमंग ऐप के मदद से 140 विभागों की ई गवर्नेंस सेवाओं का उपयोग करने की सुविधा प्रदान करेंगे। इससे उन नागरिकों को मदद मिलेगी जिनके पास या तो स्मार्टफोन नहीं है या वे जो ऐप आधारित ई सेवाओं पर पहुंचने में सक्षम नहीं है। अगला करंट अफेयर है, विनय टोंस बने हैं दोस्तों एसबीआई म्यूचुअल फंड के नए एमडी और सीईओ। तो ये हैं दोस्तों विनय टोंस। तो विनय टोंस को एसबीआई म्यूचुअल फंड के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है। वह अश्वनी भाटिया का स्थान लेंगे, जिन्हें हाल ही में भारतीय स्टेट बैंक के प्रबंध निदेशक एमडी के रूप में नियुक्त किया गया है। टोंस 1988 में एसबीआई के प्रोफेशनरी ऑफिसर के रूप में शामिल हुए और भारत और विदेशों में विभिन्न स्थानों पर काम किया। भारतीय स्टेट बैंक के साथ 32 वर्षों के अपने कार्यकाल में उन्होंने विभिन्न कार्यों और असाइनमेंट के माध्यम से काम किया, जिसमें वाणिज्यिक बैंकिंग, कोषागार, खुदरा और अंतर्राष्ट्रीय बैंकिंग जैसे वाणिज्यिक बैंकिंग के कई पहलुओं का बहुत ज्यादा उन्हें अनुभव है दोस्तों। अब दोस्तों विनय टोंस बने हैं एसबीआई म्यूचुअल फंड के नए एमडी और सीईओ। अब बात करें एसबीआई म्यूचुअल फंड की, तो एसबीआई म्यूचुअल फंड की स्थापना हुई थी दोस्तों उन्नीस सौ सतासी में और इसका हेडक्वार्टर है मुंबई, महाराष्ट्र में। और वर्तमान में इसके सीईओ और मैनेजिंग डायरेक्टर अब कौन बन गए हैं दोस्तों? विनय टोंस। तो ये अश्विनी भाटिया जो है इनसे पहले के सीईओ और मैनेजिंग डायरेक्टर थे, अब विनय टोंस इसके एमडी और सीईओ बन गए हैं दोस्तों। नेक्स्ट करंट अफेयर है, भारतीय टेबल टेनिस स्टार पोलोमी घटक ने रिटायरमेंट का ऐलान किया है दोस्तों। तो ये है दोस्तों भारतीय टेबल टेनिस स्टार पोलोमी घटक। भारतीय टेबल टेनिस स्टार पोलोमी घटक ने रिटायरमेंट की घोषणा की है दोस्तों। उन्होंने 2006 के राष्ट्रमंडल खेलों और 2000 और 2008 के बीच कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप में भारत का प्रतिनिधित्व किया था। वो पहली बार ओलंपिक में तब खेली थी जब वह महज 16 साल की थी। बात करें पोलोमी द्वारा हासिल की गई उपलब्धियों के बारे में तो उन्होंने 2006 के एसएएफ खेलों में महिला युगल में स्वर्ण पदक जीता, 2006 में राष्ट्रमंडल में कांस्य पदक जीता, 2007 में कॉमनवेल्थ चैंपियंस में कांस्य पदक जीता, 2010 में कॉमनवेल्थ में रजत पदक जीता और उन्होंने 2012 के एशियन गेम्स क्वार्टर फाइनल तक का सफर तय किया था दोस्तों। अगला करंट अफेयर है, James Anderson 600 टेस्ट विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज बन गए हैं दोस्तों। तो ये हैं दोस्तों James Anderson जो पहले तेज गेंदबाज हैं जिन्होंने 600 टेस्ट विकेट लिए हैं। तो इंग्लैंड के James Anderson टेस्ट विकेट में 600 विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज बन गए हैं। उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ खेले गए एक मैच में अजहर अली को आउट करने के बाद यह उपलब्धि हासिल की है। वह अब तीन स्पिनरों मुथैया मुरलीधरन, शेन वॉर्न और अनिल कुंबले के बाद 600 टेस्ट विकेट लेने वाले चौथे गेंदबाज बन गए हैं। जिम्बाब्वे के खिलाफ 2003 में टेस्ट क्रिकेट में पदार्पण करने वाले एंडरसन 2018 में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले तेज गेंदबाज बन गए हैं। उन्होंने द ओवल में भारत के खिलाफ मोहम्मद शमी को आउट कर ग्लेन मैकग्रा के पाँच टेस्ट विकेटों के रिकॉर्ड को भी तोड़ा था दोस्तों। नेक्स्ट करंट अफेयर है, सितंबर में किया जाएगा प्रख्यात कोच वासु परांजपे के पर लिखी क्रिकेट द्रोना पुस्तक का विमोचन। तो जी हाँ दोस्तों, प्रसिद्ध कोच वासुदेव जगन्नाथ परांजपे अथवा वासु परांजपे पर लिखी गई पुस्तक क्रिकेट द्रोना का 2 सितंबर 2020 को विमोचन किया जाएगा। यह पुस्तक वासुदेव जगन्नाथ परांजपे के बेटे और वर्तमान राष्ट्रीय चयनकर्ता जतिन परांजपे के साथ मिलकर क्रिकेट पत्रकार आनंद वासु द्वारा लिखी गई है और इसे पेंगुइन द्वारा प्रकाशित किया गया है। बात करें क्रिकेट द्रोना पुस्तक के बारे में तो इस पुस्तक में गावस्कर, तेंदुलकर, राहुल द्रविड़ और रोहित शर्मा जैसे भारत के महान क्रिकेटरों के कैरियर को आगे बढ़ाने में परांजपे के प्रभाव को बताया गया है। यह पुस्तक उन लोगों द्वारा काफी अहम होगी जिन्होंने अपने कैरियर में कभी न कभी वासुदेव परांजपे के साथ रहे हैं। इस पुस्तक में सचिन तेंदुलकर, राहुल द्रविड़ और सुनील गावस्कर के निबंध भी शामिल हैं। तो क्रिकेट द्रोना जो पुस्तक है दोस्तों, उसका विमोचन कब होने वाला है? 2 सितंबर 2020 को। तो ये थे दोस्तों 28 अगस्त के करंट अफेयर्स। अब बात करते हैं 28 अगस्त की इतिहास की महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में।
28 अगस्त 1845 को प्रसिद्ध पत्रिका साइंटिफिक अमेरिकन का पहला संस्करण छपा था दोस्तों। 28 अगस्त 1904 को कलकत्ता से बैरकपुर तक प्रथम कार रैली का आयोजन किया गया था। 28 अगस्त 1914 को पहला विश्व युद्ध भी शुरू हुआ था दोस्तों। और आज के दिन 1916 को प्रथम विश्व युद्ध में इटली ने जर्मनी के खिलाफ युद्ध की घोषणा की थी। 28 अगस्त 1922 को जापान साइबेरिया से अपने सैनिकों को वापस बुलाने पर सहमत हुआ था। 28 अगस्त 1972 को साधारण बीमा कारोबार राष्ट्रीयकरण बिल पारित किया गया था दोस्तों। 28 अगस्त उन्नीस सौ चौरासी को सोवियत संघ ने भूमिगत परमाणु परीक्षण किया था। 28 अगस्त उन्नीस सौ छियासी को भाग्यश्री साठे शतरंज में ग्रैंड मास्टर बनने वाली भारत की पहली महिला बनी थी दोस्तों। 28 अगस्त 1990 को इराक ने कुवैत को अपना 19वां प्रांत घोषित किया था। तो ये थी दोस्तों 28 अगस्त की इतिहास की महत्वपूर्ण घटनाएं। अब बात करते हैं हमारे पिछली वीडियो के क्वेश्चन के बारे में। तो हमारी पिछली वीडियो का क्वेश्चन था, डिजिटल सेवाओं के लिए सुपर ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? और इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, टाटा समूह। तो जी हाँ दोस्तों, डिजिटल सेवाओं के लिए सुपर ऐप टाटा समूह के द्वारा लॉन्च किया गया है। अब बात करते हैं इस क्वेश्चन के सही आंसर देने वालों के नाम की। तो इस क्वेश्चन के सही आंसर देने वालों के नाम है दीपक सामंत, मनीष ममगई, साक्षी आर्या। और हमारी आज की वीडियो का क्वेश्चन है, मुद्रा योजना के तहत महिलाओं को ऋण देने में पहला स्थान किस राज्य को प्राप्त हुआ है? आपके ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, कर्नाटक, तमिलनाडु और बिहार। आपको इस क्वेश्चन का आंसर हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है दोस्तों। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, हर संडे सुबह 11 बजे उत्तर पाठशाला आप लोगों के लिए रिवीजन प्लेटफॉर्म लेके आता है, जिसमें हम वीकली करंट अफेयर्स पर आधारित एक क्विज ऑर्गेनाइज कराते हैं, जिसमें हम आप लोगों के लिए टॉप 50 एमसीक्यू लेकर आते हैं। तो वीकली करंट अफेयर्स के रिवीजन के लिए आप उस क्विज का हिस्सा जरूर बनिएगा दोस्तों। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा वो आप हमें हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आपके हमारे लिए कोई सुझाव हो तो वो भी आप हमें हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा दोस्तों। That's all for today, thank you, till next video.